महान गाथा महाभारत के युद्ध के किसे तो आपने काफी सुने होंगे लेकिन क्या आप जानते हैं कि महाभारत की कथा का अंध कैसे हुआ युद्ध के बाद पांडवो का क्या हुआ और सबसे बड़ा सवाल कि शिरी कृष्ण का क्या हुआ आए जानते हैं महाभारत के युद्ध के बाद युदिस्टर को हस्तिनपूर का राजा बनाया गया लेकिन कौर्वो की मा गंधारी ने महाभारत के युद्ध के लिए शरी कृष्ण को दोशी ढराते हुए उन्हें शिराब दिया कि जिस तरह कौर्वो के वंश का नाश हुआ है ठीक उसी तरह यदूवश का भी नाश होगा पान्यवों ने 36 साल तक हस्तिनापूर पर राज किया और समय के साथ साथ गंधारी का श्राब भी असर दिखाने लगा स्थिती ऐसी हो गई कि पूरा यादव कुल एक दूसरे की खून का प्यासा हो गया और बात यहां तक पहुच गई कि उन्होंने आपस में लड़कर अपनी पूरी नसल को ही खत्म कर दिया इसके बाद एक दिन एक शिकारी ने गलती से श्री कृष्णा पर एक तीर चला दिया क्यूंकि श्री कृष्णा मानव शरीर में थे तो उन्हें अपना शरीर छोड़कर जाना ही था उस शिकारी के तीर से लगने के बाद कृष्णा जी विश्णू के रूप में आए और अपना शरीर त्याग दिया इस घटना के बाद श्री वेद व्यास ने अरजुन से कहा कि अब पांडवों के जीवन का उदेश खत्म हो चुका है और अब उन्हें हिमाले की ओर अपने अंतिम यात्रा करनी चाहिए ये वो वक्त था जब द्वापर्यूग खत्म होने वाला था और कल्यूप के शुरुवात होने वाली थी अपने जाज्य में अधर्म को भरता देख युधिश्टिर ने राज्य सिंगहसंद अरजुन के पोते परिक्षित को सौप कर चारो भाईयों और द्रौपती के साथ स्वर्ग तक पहुचने के लिए आखिरी तपस्या के रूप में जीवन की अंतिम यात्रा पर हिमाले के ओर चल पड़े एक कुट्ता भी उनके साथ साथ चल दिया स्वर्ग की उनकी यात्रा में एक एक करके पांडवों की मृत्ती होने लगी सबसे पहले द्रौपती की मृत्ती हुई और फिर एक एक करके सहदेव, नकुल, अरजुन और भीम का भी अंति हो गया इन सब की मौत का कारण था सबके अपने अपने गुरूर की वज़ह से आई हुई अलग-अलग परेशानिया सिर्फ युदिष्टर जिसने कभी भी गुरूर नहीं किया कुट्ते के साथ हिमाले के बार स्वर्ग के दर्वाजे तक बहुत सका स्वर्ग के दर्वाजे पर यमराज जो की कुट्ते के रूप में युदिष्टर की यात्रा में उनके साथ थे वो अपने असली रूप में आ जाते हैं और युदिष्टर को स्वर्ग की और ले जाते हैं लेकिन उससे पहले यम्राज युदिश्चर को नर्क के नजारे दिखाते हैं जहां द्रौपती और उनके भाई अपने पापों का प्राइश्चित करते हैं लेकिन बाद में इंद्रदेव के कहने पर चारो पांडव और द्रौपती अपने कर्मों की सजा भुगत कर युदि लोग आरंब हुआ जिसे आप और हम जी रहे हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंट्स मों बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के लिए यहां क्लिक करें थांक यू